तो अभी देख के आया हूँ मैं Gadar 2, और Gadar 2 देखने के बाद मुझे क्या लग रहा है, अरे रुक जाओ यार पंकज त्रिपाठी, रुक जाओ। मैं ये बोल रहा हूँ कि Gadar 2 देखने के बाद मुझे पता लगा है कि
कुछ मत बोलो, सेकुलरिज्म।
अरे रुक जाओ पंकज त्रिपाठी, आपकी मूवी की तो मैं बात भी नहीं करना चाहता क्योंकि इतना घटिया है, उसको छोड़ो। तो Gadar 2 देखने के बाद यही लग रहा है जो पंकज त्रिपाठी जी बार बार बोल रहे हैं कि सेकुलरिज्म। भाई साहब Sunny Deol, भाई साहब Sunny Deol बेकार में ही बदनाम है। पाकिस्तान में क्या कहा जाता है कि उन्हें बैन तक कर दिया है, तो बिना मतलब कर रहे भाई उन्होंने कोई गलत शब्द बोले हैं आज तक इस्लाम के बारे में, फिर पाकिस्तान के बारे में, बिना मतलब के नाम से उन्हें बैन करके रखा है, बिना मतलब के नाम से उन्हें जो है इतना बड़ा जो है देशभक्त का टैग दे के रखा है। भाई इतना सेकुलर, इतना सेकुलर पिक्चर तो मैंने कभी देखा ही नहीं भाई साहब कि देखो वहाँ जो है आप जो है इस्लाम को लेके आप जो है उधर जो है आपके जो जनरल होते हैं इकबाल हमीद नाम के जो होते हैं, वो जो है उसका जो कैरेक्टर है वो बिल्कुल हिंदुओं को बोल रहा है काफिर है, गजवा हिंद बोला जा रहा है, तुम्हें काट दिया जाएगा, तुम्हें मार दूंगा, पूरा पाकिस्तान को, पूरे हिंदुस्तान को जो हरा झंडा ले आऊँगा, ऐसा बोला जा रहा है। लेकिन Sunny Deol क्या बोलता है आखिरी में, जब कुरान और भगवत गीता को छांटने की बात आती है तो बोलता है कि दोनों का गले नहीं ला-, नहीं लगा सकता। अर्थात उधर पूरी कट्टरता दिखाई जाए तो ठीक है, लेकिन इधर से जो है सिर्फ सेकुलरिज्म के नाम पे जो है हमें चूना लगा के भेज दिया जाएगा। वही बात है कि Sunny Deol के दहाड़ के अलावा और हैंड पंप के सीन जो कि उखाड़ा भी नहीं उन्होंने, तो इसमें स्पॉइलर, सॉरी स्पॉइलर देने के लिए, तो ऐसे सीन के लिए जब हम Gadar 2 देखने जाते हैं, बहुत भाई साहब आप क्या देखते हो Sunny Deol को क्या बोलते हैं, प्रो Hindu, प्रो देशभक्त, प्रो राष्ट्रभक्त। भाई साहब इतना ज़्यादा मस्जिद, इतना ज़्यादा जो है मुसलमानों के बारे में, तो भाई मुसलमानों की मूवी तक में नहीं दिखाया जाता जितना जो है इसमें दिखाया जा रहा है। और आप कहते हो Sunny Deol को कि वो राष्ट्रभक्त है, वो राइट विंगर है, वो प्रो, प्रो Hindu है, तो भाई बहुत गलत सोच है भाई। मैं तो देखता हूँ जितना Sunny Deol ने वो कहीं से भी उन्होंने कभी इस्लाम की बुराई की है ना पाकिस्तान की बुराई की हो, तो हमेशा जाके उधर जाके पाकिस्तान जिंदाबाद कह के आ रहे हैं, और तुम लोग चाहते हो कि वो हिंदुस्तान मुर्दाबाद कहे। वही बात है कि क्या ही कह सकते हैं, लेकिन वही बात है कि Bharat में जो है आप सच्चाई को दिखा ही नहीं सकते। वहाँ जो है Hindu, वहाँ जो है हिंदुओं को पाकिस्तान में मदद मिल जा रहा है। सोच रहे हो आज जाके देखो, यहाँ सीमा हैदर जो है खुली घूमती है और वहाँ दार-, तारा सिंह को जो है इधर उधर भटकना पड़ रहा है। वहाँ वो भी मदद मिल जाता है, लेकिन असल में तो कुछ और ही है। तो हम मुद्दे से भटक रहे हैं। तो फिल्म वही बात है Gadar 2 जो कि सीक्वल है आपका, कि जब 1947 के बाद 17 साल बाद की एक कहानी है, जब वही जब 1971 के आसपास जो है Bharat पाकिस्तान के युद्ध होने वाला था, तो इसमें जो पहले दिखाया गया है क्योंकि वहाँ युद्ध शुरू नहीं हुआ है, तो इसमें जो है दारा तारा सिंह उसकी फैमिली जो है कैसे पाकिस्तान फिर पहुंच जाती है, कैसे वापस आया जाता है, किस तरह से ट्विस्ट आते हैं, किस तरह से पूरा लंबा खींचा गया है, अगर सोचेंगे आप तो, क्योंकि उनके इसमें जो है फिल्म में जो है तारा सिंह के जो बेटे हैं, जो कि Utkarsh Sharma जिसका कैरेक्टर निभाया है जीते, जो कि अपने गलत फहमी के कारण जो है ये समझते Sunny Deol को, तारा सिंह को जो है पाकिस्तान के आर्मी ने कैद कर लिया, ये सोच के जो है पाकिस्तान चले जाते हैं, उनका पीछा करते हैं, जबकि पता चलता है Sunny Deol तो इधर ही हमारे घूम रहे हैं भाई, आज़ाद है, उन्हें कोमा में चले गए थे और फिर वापस ठीक होकर आ चुके हैं। तब Sunny Deol जाते हैं उन्हें बचाने के लिए, तब जो है उनकी दहाड़ है, बाकी जो रिक्रिएशन है कि किस प्रकार से अकेले वो पर्याप्त है पूरे पाकिस्तान के आर्मी के लिए, सब चीज़ें जो है रिक्रिएट की जाती है। लेकिन सेकुलरवादी का जो खेल है वो तो कहीं बंद ही नहीं होता, क्योंकि बॉलीवुड के मूवी जो है आप किसी के कोई भी मेकर ले लो, क्योंकि उनमें जो है वो हिम्मत नहीं होती कि जो है सच्चाई को, कड़वी सच्चाई को सही दिखा सके। तो केवल जो है कुछ ही मुसलमान वहाँ जो है जो है गद्दार होते हैं, जो है प्रो होते हैं, मतलब अपने लिए जो है एकदम कट्टर होते हैं, बाकी सभी जो है सभी के सम्मान करते हैं। यहाँ तक कि जो है वो जो नई एक्ट्रेस जो लॉन्च की गई है, जो कि पंजाबी एक्ट्रेस जिनका काम बहुत अच्छा लगा, तो उनको जो है उनके जो पिता और माता है वो भी जो है तारा सिंह के बेटे को यानी जो जीते हैं उनके लिए उनका हाथ देने के लिए तैयार हो जाते हैं। मतलब एक और घर वापसी करवा चुके हैं वो इस फिल्म में कहा जाए तो। बार बार जो है गदर का वन की जो है याद दिलाया जाता है, फ्लैशबैक दिखाया जाता है। और ये तक इसमें जो है क्रूर दिखाने के जितना मैं सुना था कि आप मेरे मुंह पे थूकोगे, जितना वो जो एक्टर है हमारे विलन के कैरेक्टर निभाने वाली इकबाल हमीद का, वो जो बोल रहे थे उतना मेरे को वो खूंखार नहीं लगा यार वो कैरेक्टर, क्योंकि जितना दिखाना चाहिए था उतना वो दिखा नहीं पाया है लगता है। लेकिन Sunny Deol की दहाड़ को अगर छोड़ दूँ तो बाकी कोई फिल्म में उतना ज़्यादा कोई एक्साइटमेंट वाला चीज़ नहीं था, क्योंकि हैंड पंप को इन्होंने उखाड़ने तक नहीं दिया यार। इतना हमारे लिए जो फेवरेट सीन है वो उसको तक इन्होंने क्रिएट नहीं किया। मेरे को लगा था आखिरी में ऐसा कुछ करेंगे, लेकिन वो भी नहीं हो पाता है। तो Gadar 2 जो है आपके लिए जो है एक मेमोरी रिक्रिएशन वाला काम कर सकते हैं, या फिर आप जो है अच्छा खासा फैमिली एंटरटेनमेंट के रूप में इसको देख सकते हैं। बाकी अगर आपका सोच है, आप सत्य Sanatan के बारे में जानते हैं, आप जानते हैं कि दुनिया में चलता क्या है, भी हो क्या रहा है, तो आपको लगेगा कि क्या मजाक बना के दे दिया है। लेकिन वही बात है, अगर आप मूवी लवर Sunny Deol के मूवी को आप फैन हो तो आप देखो, अच्छा खासा जाओ, इंजॉय करो यार, क्योंकि OMG 2 जैसे घटिया मूवी को देखने से अच्छा कहीं ज़्यादा अच्छा है कि आप Gadar 2 को देख लो। लेकिन वही बात है कि एक तरह से सोचोगे तो पैसा वसूल जो है उस लेवल का मुझे सेटिस्फेक्शन नहीं दे पाता है। बाकी Sunny Deol की अगर बात करें तो चलो उन्हें जो है उनके जो है वापसी देखते हुए, उनको जो है अच्छा खासा रोल में देखते हुए अच्छा लगा। लेकिन वही बात है, पता चल जाता है कि उम्र के हिसाब से जो है उनको जो है जो एनर्जी जो चाहिए थी वो जो है इस समय जो है नहीं मिल पा रही है। लेकिन फिर भी चलो देखते हैं कि क्या हो पाता है, ये मूवी कितनी चलती है। बाकी अच्छा खासा इसका Review आ रहा है, एडवांस बुकिंग तो अच्छा खासा चल रहा है। कि आपने मूवी देखा कमेंट जरूर बताइएगा। तो तो आखिर में यही कहना चाहूँगा कि आप Sunny Deol के फ़ैन हैं या फिर आप बहुत समय से मूवी देखने नहीं गए बॉलीवुड के कचरापन के नाम से, तो आप देख सकते हैं। लेकिन वही बात है कि अगर आप असली को जानते हैं, पॉलिटिक्स को जानते हैं, आप Sanatan को जानते हैं कि यार क्या क्या चल रहा है देश में, तो आपको लगेगा कि क्या मजाक बना के रख दिया, ऐसा तो कुछ होता ही नहीं। वही बात है, तो फिर आप इसको देखेंगे नहीं देखेंगे, आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपने मूवी देख लिया, आपको कैसा लगा। बाकी अगर रोल की बात करें तो Sunny Deol ही तो इस फिल्म की जान है, शान है, उन्हीं को देखते हैं तो हमें लगता है कि कुछ तो देख रहा है, वरना फिर Utkarsh Sharma को बोलोगे तो भाई एक्टर कैसा भी हो, लेकिन Sunny Deol के दहाड़ को टक्कर दे सकता है भाई। पूरे फिल्म में जो सनी के दहाड़ दहाड़ है जो Sunny Deol के, उसी को बस मैं भूल नहीं पा रहा हूँ, बाकी सब तो भूल चुका हूँ। और जो नई एक्ट्रेस आई है हमारी पंजाब की तरफ से, वो जो अच्छी खासी एक्टिंग कर लेती है, वो भी अच्छा खासा है। और रही बात Amisha Patel की, अच्छा Amisha Patel भी है क्या इस मूवी में? अरे छोड़ो यार, चलो ठीक है, उनका भी एक्टिंग ठीक ठाक लगा है। तो बाकी सभी का काम लगभग लगभग सही ही रहा है। बाकी आप Gadar 2 को जो फैमिली के साथ देख ही सकते हैं, OMG 2 को तो कुछ कह नहीं सकते, उस पर Review अगर बनाने का मूड हो तो बनाएंगे, बाकी देखते हैं। आप इसको देख सकते हो फैमिली के साथ। तो आपका क्या ओपिनियन है कमेंट जरूर बताइएगा। जय श्री राम, हर हर महादेव।